नीट जेई चात्र के आसू देखकर सोनु सूद का बड़ा एलान देखिए सोनु सूद ने चात्रों को किस बात की दी गारंटी प्रिहार के एक चात्र ने रोते हुए अपने परिवार के हालात बया किये और कहा कि उनकी पढ़ाई के लिए पिता ने उधार तक लिया है और कोरोना काल ने जिन्दगी को और मुश्किल बना दिया है हमारे पिता जी बहुत गरीब आदमी हैं हमको प्रहाने के लिए छोलाक रुपया लोन लिये थे चातर ने कहा कि गाड़ी बाला परिक्षा केंदर तक ले जाने के लिए अजारों रुपय की डिमांड करा है और एक्जाम सेंटर हमारे गहर से बहुत दूर है और गाड़ी वाला 25,000 रुपया मांग रहा है हमारे पास पैसा नहीं है कहों से देंगे 10,000 रुपया का डिमांड करता है सोशल मीडिया पर चातर का वीडियो देकर सोनू सूध ने एक बार फिर दर्या दिली दिखाते वे ट्विट किया और कहा अगर नीट जेए की परिक्षा होती है तो जो भी चातर विहार असम और गुजरात में बार प्रभाविच छेत्रों में फसे हुए है वो मुझे अपने एक्जाम सेंटर की जानकारी दीजिए मैं आपके एक्जाम चेंटर तक पहुँचने की वैवस्था करने की कोशिश करता हूँ संसादनों की कमी की वजए से किसी भी चातर का एक्जाम मिस नहीं होने देना चाहिए जो एलान सोनुसूद ने किया है उससे नितीश सरकार और मोधी सरकार को भी सीख लेने की आउशकता है केंदर की मोधी सरकार ने जिद करने के साथ साथ ऐसी कोई घोशना नहीं की है कि हम चातरों को एक्जाम सेंटर तक हर हाल में सुरक्षित पहुँचाने का काम करेंगे शायद इसलिए मजबूर चातरों का दिल इस चातर की तरह वैठा जा रहा है आप सरकार के चातरों का दर्द ना समझने और सोनुसूद के ऐसे एलान पर क्या सोचते हैं कमेट बोक्स में पिराईज जरूर दें पत्रों करेंगे